व्लादिमेर पुतिन रूस के पाँचवी बार राश्रुपती बने हैं रूस में हुए चुनाव में पुतिन को रिकॉर्ट 88 फीजदी वोट मिलें विरोधे निकोले को मात्र 4 प्रतिशत वोट मिलें परिणाम आने के बार पुतिन ने विक्टरी स्पीच भी दी और सीधे सीधे विश्वे युद्ध की धम की देडाली आज की इस फीडियो में आपको बताते हैं पुतिन के बारे में वो कुछ खास बाते हैं जो उन्हें वाकई में दुनिया के सबसे शक्तिशाली नेताओं में शुमार करती है पुतिन पहली बार साल 2000 में रूस के राश्ट्रपती बने थी 2008 में पद से हट कए थी फिर 2012 में उस समय के प्रेसिडेंट मेद विदेव ने पार्टी से उन्हें फिर से राश्ट्रपती के लिए नॉमिनेट किया 2012 में जीत के बाद से वो लगातार राश्ट्रपती के पद पर बने हुए हैं पहले रूस में दो बार से जादा कोई राश्ट्रपती नहीं रह सकता था कारेकाल भी चार वर्षों का ही था लेकिन नवंबर 2008 में दिमित्री ने सम्विथान संशोधन कर राश्ट्रपती का कारेकाल चार से बढ़ा कर छे वर्ष कर दिया पुतिन मात्र 18 बरस की उम्र में जूडों में ब्लैक बेल्ट हासिल कर चुके हैं पुतिन लेनिंग्राद जिसे अब सेंट पीटर्स बग कहा जाता है वहां के गरीब परिवार में जन्मे थे और बच्पन में चूहों का शिकार किया करते थे पुतिन को जासूसी से जुड़े नौवल काफी पसंद है एक बार तो उन्होंने ये भी कहा था कि जो पूरी आर्मी नहीं कर सकती वो एक जासूस कर सकता है पुतिन हमेशा से अपने फिटनेस को लेकर चर्चा में रहे हैं उनका शरीर इस उम्र में भी फिट है तो वहाँ पर हर एक चीज पुतिन के इस्तमाल में आने वाली बदल दी जाती है पुतिन के बारे में ये भी कहा जाता है कि उनका रूसी जासूस अन्ना चैपमेन के साथ अफेर भी रहा था पुतिन ने साल 2008 में पूरवी रूस में एक टीवी दल को बाग के घातक हमले से बचाया भी था पुतिन बीटल्स और पॉल मेकाट्रिनी के बहुर बड़े फैन है पुतिन के बारे में ये भी कहा जाता है कि उनके पास 46 अरब डॉलर की संपत्ती है अगस 2010 में रूस में जंगलों में लगी आग बुझाने वाले भी जहास के पाइलिट पुतिन ही रहे पुतिन के दादा रूस के दिगज नेता लनिन और स्टैलिन के रसोये के तौर पर काम कर चुके थे पुतिन KGB में भी रह चुके हैं और उस वक्त पश्यमी देशों में रूस के लिए पुतिन जासूसी किया करते थे पुतिन के बारे में एक बात मशूर है कि उन्हें अंग्रेजी भले ही नहीं आती हो लेकिन जर्मन भाशा में वो काफी निपुण हैं पुतिन डॉग लवर भी हैं पुतिन की दो बेटियां मारिया और तिक तारिना इनका जीवन गोपनिय है